घ्र को ayudar थो इस हो'RE क्यों तो इस फ्रेसरे करते हों साथ हो यह होंते हैं इस फोइड पी पृइत इस पृइ पृइपर इस फॉरी की तुइशियू ओकर अप डीए दुकिशे हैं एंगल is equal to PQ तो अब let's say मेरा जो circumcenter है वो यहां पर है कहीं पर ठीक है अब हमें पता है circumcenter क्या होगा angle bisector पर होगा इस पर यह से कोई डाउट ही निया ठीक है क्योंकि isosilis triangle है ना तो यह से मैंने जॉइन कर दिया हमारे circumcenter को ठीक है अब circumcenter को मैंने जॉइन कर दिया है ना तो अब हमें एक चीछ पता होती है जो circum radius होती है capital R वो क्या होती है इस question में वो हमारी equal है PQ के या फिर equal है PR के बट actual में जो इसका formula होता है वो क्या होता है A upon two sign है तो means अगर मैं side PQ consider करूँ तो यहांसा देगा PQ upon what two times of sign R ओके या फिर क्या आती है अगर मैं PR को consider करूँ तो आजएगी value PR upon two sign Q या फिर मैं consider करूँगा तो आजएगी value क्या QR upon two sign P तो QR upon two times of sign P तो यह हमारी value है जाती है ओके अब अगर यह value PQ के ही equal है तो यहांसे मैं clearly बोसकता हूँ कि PQ जो हमारी circum radius है वो किसके equal आ गई वो आ गई equal to PQ upon two sign R के value आ गई PQ upon two sign R के तो अगर यहांसे इस case में कहा जाएगा two sign R की value किती हो गई one तो sign R की value किती हो गई sign R is equal to one by two और sign R की value one by two तो R की value किती हो गई R हो गया हमारा equal to pi by six अगर angle मेरा R हो गया pi by six के equal similarly अगर यह PQ के equal है तो P R के भी equal होगी तो similarly sign Q भी किता हो जाएगा हमारे पास में यहां सादेगा similarly sign Q की value भी one by two जाएगी तो angle Q भी जाएगा हमारे पास में pi by six अब हमसे पूछा क्या है तो हमसे पूछा है then the angle P is angle P के जाएगा angle Q minus angle R तो angle P हो जाएगा हमारे पास में total pi में से का करेंगे r minus q कर देंगे तो pi minus r minus q कर देंगे और R और Q की समकेता है pi by three के equal तो pi minus pi by three is two pi by three तो angle P is equal to what two pi by three so answer for this question is two pi by three